आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी वाले Nutrilla Paneer Veg Roll. ये खाने में बहुत यम बनते हैं और इसमें जो सामान यूज़ हुआ है ना, वो सभी आपको घर पर मिल जाएगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। तो चलिए आइए फटाफट से देख लेते हैं मैंने इसे वीडियो में कैसे बनाया है। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर लेंगे आटा और जिससे हम बनाएँगे अपनी रोटी। मैंने यहाँ पर एक बाउल भर के गेहूँ के आटे का और एक बाउल भर के मैदा का यूज़ किया है, यानी एक बाउल मैदा और एक बाउल गेहूँ का आटा। आप चाहें तो इसे पूरा मैदे के आटे से भी बना सकते हैं या फिर आप सिंपल गेहूँ के आटे से भी इसे बना सकते हैं। और इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल लीजिएगा। रोटी का साइज़ थोड़ा बड़ा रखिएगा ताकि जब हम इसमें फिलिंग भरें अपनी तो वो हमारी निकल के बाहर ना आ जाए और अच्छी तरह से इसमें फिलिंग भर जाए। दोनों साइड से आप रोटी को अच्छी तरह से हल्का सा ऑयल लगा के सेक लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप इसके लिए ताज़ी रोटी ही बनाइए। आपके पास अगर रोटियाँ बच गई हैं, कई बार क्या होता है कि घर में हम रोटी बना लेते हैं और ज़्यादा बच जाती हैं, तो आप उससे भी इसको बना सकते हैं। सबसे पहले हम सारी रोटियों को बनाकर इस तरह से तैयार कर लेंगे, फिर हम चलेंगे इसके आगे के प्रोसेस के ऊपर। खाने में बहुत टेस्टी बनता है। घर में सभी रोटी सब्जी खा के बोर हो जाते हैं और दिल करता है कुछ अलग सी चीज़ खाएं, तो उसके लिए ये बहुत बेस्ट ऑप्शन है। ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो सारी रोटियां बना के मैं इस तरह से रेडी कर लूँगी। अब मैंने यहाँ पर लिए कुछ सब्जियाँ, जैसे मैंने यहाँ पर लिए बीन्स, थोड़ी सी गाजर ली है, बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। ये लिया है मैंने न्यूट्रीला की बड़ियाँ छोटी वाली, जिनको मैंने पानी में बॉईल करके ठंडा हो करके अच्छी तरह से निचोड़ लिया था। और ये लिया है मैंने थोड़ा सा पनीर, जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, मैंने पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है एक टेबल स्पून, और उसमें डाला है बारीक कटा हुआ लहसुन और थोड़ी सी डाली है बारीक कटी हुई अदरक। इसको हल्का सा आप भून लीजिए ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें डाल दीजिए बारी बारी अपनी सारी सब्जियां। जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल है आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें ब्रोकली भी डाल सकते हैं या जो सब्जी आपको नहीं पसंद है आप उसे हटा भी सकते हैं। और इसको तेज़ आंच पर थोड़ी देर के लिए भून लीजिए, फिर आंच को धीमा कर दीजिए। दो तीन मिनट तक आप भूनिएगा बस। अब आंच को धीमा कर दीजिए और इसमें डाल दीजिए न्यूट्रीला की बड़ियाँ। मैंने यहाँ पर छोटी वाली न्यूट्रीला बड़ियाँ का यूज़ किया है। अगर आपके पास बड़ी वाली न्यूट्रीला बड़ियाँ हैं तो आप उसको थोड़ा सा कट कर दीजिए या फिर आप इसमें न्यूट्रीला चूरा का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा डाल दीजिए आप नमक और इसको ढक के दो तीन मिनट तक पका लीजिए ताकि आपकी सब्जियां जो है ना हल्की सी गल जाए। बस दो तीन मिनट तक ही पकाना है और इसको फिर खोल दीजिए और हल्का सा इसको भून लीजिए। अब आप इसमें क्या करिए, इसमें डालिए आप पनीर के टुकड़े जो मैंने क्यूब्स में कट कर रखे हैं और डाल दीजिए हाफ टी स्पून भर के मैंने डाली है कश्मीरी लाल मिर्च, एक टेबल स्पून मैंने लिया है टोमेटो सॉस और एक टेबल स्पून लिया है मैंने red chilli sauce, half tablespoon लिया है मैंने इसमें सोया सॉस। इन सबको मैंने इसमें डाल के अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लग रही है फ्रेंड्स लाइक कर लीजिए। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, कमेंट करें मुझे और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करें। जो लोग फेसबुक पर मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।
बस बढ़िया सी फिलिंग बन के रेडी हो गई है। अब आप लीजिए अपनी रोटी, उसके ऊपर लगाइए थोड़ा सा मेयोनीज, थोड़ा सा टोमेटो सॉस। मेयोनीज तो बच्चों को बहुत पसंद होता है तो आप उसको लगा दीजिए और उस पर भर दीजिए ढेर सारी अपनी ये टेस्टी चटपटी वाली फिलिंग। जो भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं वो सभी चीज़ें आपको अपने घर पर ही मिल जाएंगी। और ऊपर से डाल दीजिए थोड़ा सा प्याज और नींबू ज़रूर डालिएगा एक टेंगी फ्लेवर के लिए। बस इसको एक साइड से पहले हल्का सा फोल्ड कर दीजिए ताकि आपकी फिलिंग बाहर ना आ जाए और बढ़िया सा इसका एक रोल बनाकर रेडी कर लीजिए। ये फ्रेंड्स बहुत ही मज़ेदार बनता है, आपके घर में भी ये सबको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको घर में बच्चे बोले कि मम्मा कुछ बढ़िया सा बनाओ तो आप इसको बनाकर उनको खिलाइए, ये बहुत टेस्टी लगेगा सबको। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी ही नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.